जादूई पतीला. सानों पहले पीतल नगर में किशन नाम का एक किसान रहता था. वह गाव के एक जमीनदार के खेत पर काम करके किसी तरह अपना घर चला रहा था. पहले किशन के भी खेत थे, लेकिन उसके पिता के बीमार होने के कारण उसे अपने सारे खेत बेचने पड़े. बस्दूरी में मिलने वाले पैसों से पिता का इलाज कराना और घर का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा था. वो हर दिन सोचता की कैसे घर की स्थिती को बहतर किया कुदाई करते समय उसकी कुदाल किसी धातू से टकराई और तेज आवाज हुई. किशन के मन में हुआ की आखिर ऐसा क्या है यहां? उसने तुरंद उस हिस्से को खोदा तो वहां से एक बड़ा सा पतीला निकला. पतीला देखकर किशन दुखी हो गया. किशन के मन में कि ये जेवरात होते तो मेरे घर की हालत थोड़ी सुधर जाती. फिर किशन ने सोचा कि चलो अब खाना ही खा लेता हूं. किशन ने खाना खाने के लिए अपने हाथ की कुदाल उस पतीले में फैंक दी और हात मो धोकर खाना खाने लगा. खाना खत्म करने के बाद किशन अ के अंदर एक नहीं बलकि बहुत सारे कुदाल थे. उसे कुछ समझ नहीं आया. कभी उसने अपने पास रखी एक तोकरी को भी उस पतीले में फैंक दिया. वो एक तोकरी भी पतीले के अंदर जाते ही बहुत सारी हो गई. ये सब देख कर किशन खुश हो गया और उस भी पतीले को अपने साथ घर लेकर चला आया. वो हर दिन उस बरतन में अपने कुछ ओजार डालता और जब वो ज्यादा हो जाते तब उन्हें बाजार जाकर बेच आता. ऐसा करते करते किशन के घर की हालत सुधरने लगी. उसने इस तरह से बहुत पैसा कमाया और अपने पिता का इलाज भी करवा लिया. एक दिन किशन ने कुछ गहने खरीदे और उन्हें भी पतीले में डाल दिया. वो गहने भी बहुत सारे बन गए. इस तरह धीरे-धीरे किशन अमीर होने लगा और उसने जमीनदार के यहां मज़ूरी करना भी छोड़ दिया. किशन को अमी पतीले के बारे में पता चला. उसने किशन से पूछा, तुमने यहां पतीला कब और किसके घर से चुराया? दरी हुई आवाज में किशन बोला, साहब. यह पतीला मुझे खेत में खुदाई के समय मिला था. मैंने किसी के घर चोरी नहीं की है. खेत में खुदाई की बात जमींदार ने कहा, यह पतीला जब मेरे खेत से मिला, तो यह मेरा हुआ, किशन ने जादूई पतीला ना लेकर जाने की बहुत मिन्नते की, लेकिन जमींदार मौहन ने उसकी एक नहीं सुनी. वो जबर्दस्ती अपने साथ वो जादूई पतीला लेकर चला गया. जमीनदार ने भी किशन की ही तरह उसमें सामान डाल कर उन्हें बढ़ाना शुरू किया एक दिन जमीनदार ने अपने घर में मौजूद सारे गहने एकेक करके उस पतीले में डाल दिये और रातो रात बहुत अमीर हो गया एकदम से जमीनदार के अमीर होने की खबर पीतल नगर के राजा तक पहुँच गई पता लगाने पर राजा को भी जादूई पतीले की जानकारी मिली फिर क्या था, राजा ने तुरंत अपने लोगों को भेज कर जमीनदार के यहां से वो पतीला राजमहल मंगवा लिया राजमहल में उस जादूई पतीले के पहुँचते ही राजा ने अपने आसपास मौजूद सामान को उसमें डालना शुरू दिया सामान को बढ़ता देखकर राजा दंग रह गया होते होते आखिर में राजा खुद उस पतीले के अंदर चला गया देखते ही देखते उस पतीले से बहुत सारे राजा निकल आए पतीले से निकला हर राजा बोलता मैं पीतल नगर का असली राजा हूँ तुम्हें तो इस जादूई पतीले ने बनाया है। ऐसा होते होते सारे राजा आपस में लड़ने लगे और लड़कर मर गए। लड़ाई के दौरान वो जादूई पतीला भी तूट गया। जादूई पतीले के कारण राजमहल में हुई इस भयानत लड़ाई के बारे में नगर में सब को पता चल रहा। इस बात की जानकारी मिलते ही मजदूर किशन और जमीनदार मोहन ने सोचा अच्छा हुआ कि हमने उस जादूई पतीले का इस्तमाल सही से किया। उस राजा ने अपनी मूरखता के कारण अपनी जान ही खो दी। कहानी से सीख, जादूई पतीले की कहानी से दो सीख मिलती है। पहले की मूरखता का अंत बुरा ही होता है। दूसरी यह की हर सामान का इस्तमाल संभल कर करना चाहिए। अतिहानिकारक हो सकती है।